हे गाइस, देखो पहली बार पाकिस्तान की तरफ से कुछ अच्छी खबर आई है। पहले बुरी खबर क्या थी पहले वो समझ जाते हैं पाकिस्तान की तरफ से। देखो मान लेते हैं कि ये इंडिया सही है और ये पाकिस्तान है, तो यहाँ से अगर आप कोई भी सामान भारत अगर देता है कि भाई ये लो आगे पहुँचा दो तो नहीं लेकर जाएगा, लेकिन अगर उधर बाहर से अगर कोई सामान आता है इंडिया पहुँच, इंडिया पहुँचा देने के लिए तो चाइना, अ, क्या बोलते हैं पाकिस्तान इसको लेकर आ जाएगा भारत में। तो इससे होता है क्या कि भाई उधर से सामान तो आ जा रहा है लेकिन हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे। अब इसमें भारत को घाटा है। अब लोग सोच रहे होंगे कि भाई देखो ये हमारा देश भारत है, ठीक है, अब यहाँ पर ये मान लेते हैं ये पाकिस्तान है बीच में, अगर किसी ने यहाँ, यहाँ से सामान भेजा, अब ये अब बोलेगा भाई पाकिस्तान तो अच्छा काम कर रहा है क्योंकि वहाँ से मान लीजिए भारत में सामान तो पहुँचा दे रहा है कम से कम, लेकिन वो क्या हो जाएगा, इंपोर्ट हो जाएगा। इंपोर्ट करने से क्या होता है कि भाई नुकसान होता है देश को, देश का पैसा बाहर जाता है और इनमें से क्या होता है कि कमीशन भी मिल जाता है उनको, जो पाकिस्तान में जो मी-, जो मिडिल वाले लोग होते हैं ना, मीडियोटर या फिर जो भी होते हैं बीच वाले लोग, उनको फायदा भी हो जाता है। लेकिन अगर इंडिया बोलता है पाकिस्तान को लो भाई तुम ये प्रोडक्ट ले जाओ और फिर उनको उधर दो, तो वो चाइ-, अ, पाकिस्तान क्या करता है, बोलता है नहीं भाई मैं नहीं लेकर जाऊँगा। तो इसकी वजह से क्या होता था कि मतलब एक तरीके से एक ऐसा गेट था जो लगभग भारत के लिए आज तक बंद था, लेकिन ये चीज़ अब जो है खत्म हो चुकी है। मतलब यहाँ चाइना, अ, पाकिस्तान ने बोल रखा है कि हाँ अब जो है हम यहाँ पर जो भी भारत की तरफ से सामान दिया जाएगा उसको हम आगे एक्सपोर्ट कर देंगे। अब जो है पाकिस्तान के साथ पार्टनरशिप हुआ यहाँ पर, तो यहाँ पर जब ये हुआ ना तो सिक्स बड़े एक्सपोर्टर ने जो फुटवेयर के लिए काम करते हैं उन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया कि हाँ भाई हम एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, मतलब करना तो चाहते हैं लेकिन हमारे पास ये ऑप्शन नहीं था। अभी चाइना अगर देखोगे तो पूरे फुटवेयर इंडस्ट्री में लगभग फिफ्टी परसेंट तक वो एक्सपोर्ट करता, फिफ्टी परसेंट, और लगभग इंडिया सबसे बड़ा क-, मतलब इस चीज़ को कंज्यूम करता। पूरे वर्ल्ड में दस परसेंट जो है कंज्यूम किया जाता फुटवेयर, वो भी इंडिया में। सबसे बड़ी चीज़ क्या होती थी कि इंडिया में सारी चीज़ बनाई तो जाती थी लेकिन भाई यहाँ पर ही मतलब कंज्यूम कर लिया जाता था, एक्सपोर्ट करने लायक तो रह-, अ, बच-, बचता ही नहीं था कुछ एक्सपोर्ट करने के लिए। तो अब यहाँ पर क्या है कि एक्सपोर्ट करने के लिए रास्ते खुले हैं। अब चाइना इतना बड़ा मतलब कि जो है मतलब बहुत बड़े लेवल पर क्यों पहुँच चुका है कि यहाँ पर सेंट्रल एशिया के साथ ये क्या करता है ना कि यहाँ पर जो है इन्होंने कि मतलब इनका जो रेलवे नेटवर्क, रेल का जो नेटवर्क है ना इन्होंने बहुत बड़ा बना दिया, दूर दूर तक फैला दिया है। इसके कारण क्या होता है कि इनको एक्सपोर्ट करने में प्रॉब्लम नहीं होती। और चाइना अपना क्या करता है कि जो बॉर्डर है ना वो रशिया के साथ शेयर करता है। अब इससे क्या होता है ना कि इन दोनों को भाई फायदा हो जाता है और सेंट्रल एशिया तक ये पहुंच भी जाता है। तो इस वजह से चाइना को काफ़ी बड़ा फायदा होता है यहाँ पर। लेकिन अब जो है भारत भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आगे जाने वाला है हर जगह में। और इंपोर्ट एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए हमारे सरकार ने भी बहुत बहुत कुछ किया है यहाँ पर सब लोगों को। अगर आप लोग देखोगे रशिया और, अ, यहाँ पर जो रूस और यूक्रेन में जो झगड़ा हुए थे दोनों के बीच में, तो इसके वजह से लगभग रशिया में बहुत सारे ऐसे ल-, मतलब बिजनेस हैं जो वहाँ पर अपना, अ, काम धाम बंद करना चाहते हैं और वहाँ से निकल जाना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं। तो क्या हो रहा है इसके वजह से कि भारत को एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है क्योंकि रशिया के साथ बहुत अच्छी जो है, अ, मतलब ये है दोस्ती देखने को मिला। तो हमारे यहाँ से बहुत सारे अपने कंपनी है जो वहाँ पर भी इंटरेस्ट दिखा रही है कि भाई वहाँ जाके काम करेंगे। तो इससे हो क्या रहा है कि उनको भी बेनिफिट हो रहा है, यहाँ पर भी बेनिफिट हो रहा है। अब सीधा सीधा अमेरिका ने बोल दिया कि रशिया से कोई भी किसी भी, अ, मतलब रिलेटेड का एक्सपोर्ट इंपोर्ट या काम वगैरह नहीं करेगी। तो इससे क्या होता है कि भाई बहुत सारे देश क्या होता है एक कदम पीछे ले लेते हैं, लेकिन इंडिया ने ऐसा नहीं किया, वो और जो है उस अपॉर्चुनिटी की तर-, तरफ जो है अपना एक कदम आगे बढ़ाया। इस वजह से ज़्यादा बड़ा फायदा होने वाला। और यहाँ पर जो है कि लगभग पाकिस्तान के जितने भी आर्मी हो गई है, सभी लोग हो गए, सब लोग मिलकर जो है एक्सपोर्ट को बढ़ाने में वो लोग हेल्प करेंगे। आज ये पहली बार ये एक अच्छी खबर है उनके तरफ से। अगर आप चाहो तो मैप भी देखो, मैप देखने में भी आपको समझ में आ जाएगी सही सही तरीके से। तो यहाँ पर देखो आपके सामने मैप देखने को मिल रहा है आपको।
भारत में कौन नहीं जानता बाटा के बारे में आजकल के डेट में, सभी को पता होगा कि मतलब जो है अभी एग्जिस्टिंग में क्या क्या चल रहा है। बाटा ने मतलब बहुत इसका बिजनेस बहुत ही अच्छा है। लंबे समय में अगर हम बात कर लेते हैं गिरावट के बाद, तो नीचे से अगर देखिए गिरावट के बाद तो इसने भी लगभग बारह तेरह हज़ार परसेंट का रिटर्न दे रखा है। मतलब ये फर्क, ये हमें पता चलता है कि ऐसे बिजनेस भी काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के दे सकते हैं। अभी देखिएगा तो लगभग एक और दो तीन कंपनी है वो भी लगभग काफ़ी ज़्यादा रिटर्न निकाल के देने की कोशिश कर रही है, लेकिन एक्सपोर्ट का अगर ऑर्डर मिल जाता है बाहर से तो लगभग ये सारे कंपनी आपको मैं आपको बोल दूं कि मतलब एक बड़े लेवल पे काम करेंगे तो आपको काफ़ी बड़ा प्रॉफिट होगा और कंपनी को भी तो ऑलरेडी होगा ही होगा। उसके साथ साथ देखो रिलैक्सो फुटवेयर, रिलैक्सो फुटवेयर भी देखो अगर आजकल के डेट में देखेंगे तो जो भी ये स्टॉक आया है अब तक, तो अब तक इस कंपनी ने अच्छा रिटर्न नहीं दिया है। अगर टॉप लेवल पे देखें तो इसने भी लगभग नाइन थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न दे रखा। और कब से, तो केवल टू, टू थाउजेंड यहाँ पर देख सकते हो इलेवन से, टू थाउजेंड इलेवन से इस कंपनी अगर हम बोले तो मान लेते हैं कि दस सालों में इस कंपनी ने कितना nine thousand, seven thousand percent का यहाँ रिटर्न दिख रहा है। लेकिन अगर टॉप लेवल की बात की जाती है तो इसने भी लगभग nine thousand four hundred seventy percent का रिटर्न दे रखा। तो अगर दस सालों में दस हज़ार परसेंट का रिटर्न निकाल के दे रहा अगर ये ऐसी कंपनी फुट, फुटवेयर वाली कंपनी, तो फिर क्या प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है। अब इनके ब्रांड एम्बेसडर की भी बात करोगे तो अक्षय कुमार वगैरह हो गए और फिर जो बॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार हैं वो है सलमान खान वगैरह, सलमान खान हो गए और बहुत बड़े बड़े जो हीरोइन है उन लोग भी है। तो इनके पास पैसे तो हैं, इनके पास मतलब ये कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि इनके पास मतलब दरवाज़ा नहीं खुला है दूर दूर तक, और वो क्या सरकार खोल सकती है। तो इससे क्या होता है कि मतलब अगर एक्सपोर्ट में भारत एक कदम आगे चल जाता तो ये सारी कंपनी में एक आग सी लग जाएगी और काफ़ी बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। जैसे कि भारत में आज तक मतलब देखोगे तो इनके लिए पीएलआई स्कीम नहीं लाया गया है, ये भी मतलब कि इनको एक बहुत बड़ा ग्रो करने का अपॉर्चुनिटी नहीं दिया गया है, क्योंकि ये ऑलरेडी धीरे धीरे कर ही लेते हैं, सोच लो। और भारत में बाहर से कंपनी तो आ जाती है, लेकिन अंदर से बाहर लेके जाना थोड़ा एक मुश्किल हो जाता है। तो ये एक भारत के लिए बहुत अच्छी खबर है। और उसके साथ साथ यहाँ पर जो ताइवानी शूज़ है वो भी लगभग भारत में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है, लेकिन एक ही बार तो नहीं कर दिया जाएगा, धीरे धीरे पहले तो अपॉर्चुनिटी को देखा जाएगा उसके बाद किया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया में आपको बताया जा रहा है थाउजेंड करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट ये बता, बता रहे हैं, जो कि लगभग तमिलनाडु में आपको देखने को मिल जाएगा। और ये देखो फर्स्ट टाइम हुआ है जो कि लगभग इंडियन कार्गो जो है पाकिस्तान के से ये जा रही है। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है, अगर ऐसा होता है तो एक्सपोर्ट बढ़ता है तो सबको फायदा देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। और जो मैंने आपको बताया रिलैक्सो फुटवेयर, तो ये कंपनी में लंबे समय में काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रही है और अभी भी आपको आगे आने वाले दिनों में रिटर्न निकाल के दे सकती है। क्यों ऐसा मैं आपको बोल रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। देखो Market में कैसा, अगर आप एक शू को अगर बेचते हो, मान लेते हैं अगर आप एक जूता बेचते हो सही है फुटपाथ पे, तो उसकी प्राइस हो सकती है थ्री हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अगर इस पर एक ब्रांड का थप्पा अगर लग जाता ना, किसी तरीके से ब्रांड का लोगो लग जाता, तो मैं आपको बता दूँ कम से कम ये कितने में बिकेगा पता है आपको, पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार तीन हज़ार तक इसका प्राइस चला जाता है। होता क्या है, थोड़ा सा क्वालिटी इंप्रूव कर देना है और एक ब्रांड के साथ आपको इसको जोड़ देना है और लोग खुद ही बोलेंगे कि हाँ भाई ये तो थाउजेंड रुपीज़ का डिजर्व करता है। लेकिन अगर आप फुटपाथ पे कितना भी अच्छा अगर जूता बेच लो तो लेकिन वो बोलेंगे भाई दो सौ में दे दो, तीन सौ में दे दो। मतलब ये क्या होता है ना कि ब्रांडेड चीज़, तो ये जितने भी आजकल के डेट में देखोगे तो लगभग शू मतलब नॉर्मल हो चुके हैं, सभी लोग मतलब लेना है, सबको लेना है।
और ये क्या होता है कि मतलब जब देखो इंडिया जितना आगे चलेगा भाई और पॉपुलेशन यहाँ पर ही ज़्यादा ज़्यादा है, तो ये बिज़नेस बहुत ज़्यादा ग्रो होने वाला है। क्योंकि ये अगर शू को एक अफोर्डेबल प्राइस में लेकर आते हैं, नॉर्मल प्राइस में, तो जो जितने लगभग जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोग हैं वो लोग भी ये सारी चीज़ों को अफोर्ड करेंगे, बिजनेस बढ़ेगा, उनको भी फ़ायदा होगा। देखो पब्लिक को भी फ़ायदा होगा, आम जनता को, इंडस्ट्री को भी फ़ायदा होगा, शेयर होल्डर्स को भी फ़ायदा होगा, फिर सरकार को भी फ़ायदा होगा क्योंकि उनको भी टैक्स मिलेगा और एक्सपोर्ट बढ़ेगी, तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पर जितनी कंपनी जूता बनाती है वो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करती है, बहुत ही ज़्यादा। ये लोग ब्रांड एम्बेसडर को ना खुल के पैसा देते हैं। अगर आप देखो तो कौन कौन नहीं है, ये बड़े बड़े लोगों को यहाँ पर जो है ये करते हैं, चूज़ करते हैं, ताकि इनका जो सेल्स है ना बहुत तेज़ी से ग्र-, अ, मतलब इंक्रीज होता हुआ नजर आए, क्योंकि इनमें मार्जिन बहुत होता है भाई, मार्जिन बहुत होता है। इनको पूरे बनाने के लिए मान लेते हैं तीन सौ रुपये का खर्चा आ रहा है तो इनको बेच दिया जाता है पंद्रह सौ रुपये में, पंद्रह सौ रुपये में। तो इनका मार्जिन जो होता है कभी कभी एटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट से भी पार चला जाता है, क्योंकि इनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है यहाँ पर। यहाँ पर हम देखेंगे रिलैक्सो फुटवेयर का बैलेंस शीट, देखते हैं कंपनी किस कदर जो है परफॉर्म करके आगे बढ़ रही है। तो यहाँ पर अगर आप देखो रिजर्व, रिजर्व एंड सरप्लस पहले कंपनी के बारे में देख लेते हैं, पहले कितना था 594 करोड़, अभी देखो 1547 करोड़ का देखने को मिला यहाँ पर। और लॉन्ग टर्म बोरिंग अगर हम देख लेते हैं तो लॉन्ग टर्म बोरिंग पहले लगभग 70 करोड़ का था और अभी लगभग जीरो हो चुका। बताओ कितनी अच्छी चीज़ है, कंपनी प्रॉफिट कर रही है तभी तो ये सारी चीज़ों को मतलब कंपनी को आगे लेके जा रही है। अगर यहाँ पर कंपनी को एक्सपोर्ट करने का मौका मिल जाए, यहाँ पर देख सकते हो शॉर्ट टर्म बोरिंग तो पहले सिक्सटी करोड़ था लेकिन अब नहीं है, तो कंपनी को अगर एक्सपोर्ट करने का मौका मिल जाए तो इनको मतलब एक नेक्स्ट लेवल पर जाने का मौका मिल जाएगा और फिर इनका जो सेल्स है हो सकता है डबल ट्रिपल भी हो जाए, फिर काफ़ी बड़ा रिटर्न देखने को मिल जाए। कैश देखते हैं कंपनी के पास तो पहले लगभग थ्री करोड़ था, अभी लगभग सेवन करोड़ के आसपास है कैश। तो मैं आपको बोलूँगा चलेगा, लेकिन कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है लंबे समय के लिए अगर आप देखना चाहते हो तो। ऐसी कंपनी आपको भविष्य में काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। देखो ये वो प्रोडक्ट है जो लगभग चलते हैं, मतलब इस प्रोडक्ट में मतलब क्या होता है कि लाई-, अ, मतलब चलते रहते हैं। अब जैसे क्या होता है एफएमसीजी फूड वाले प्रोडक्ट, भाई इंसान खा, जब तक इंसान है तब तक खाएगा ही खाएगा, कंज्यूम करेगा ही करेगा, है कि नहीं है। टेक्नोलॉजी क्या होती है बदल जाती है बिल्कुल। अगर आप आज के डेट में अगर आप फेसबुक यूज़ कर रहे हो, कल के डेट में व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो, फिर हाइक यूज़ कर रहे हो, इंस्टाग्राम यूज़ कर रहे हो, ये क्या होता है चेंज हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। लेकिन देखो जूता पहनना मैं आपको बोलूँगा सेफ्टी के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है और बहुत सारे लोग तो मतलब कहीं दूर जाना हो तो ये क्या होता है ना कि लगभग एफएमसीजी की तरह ये कंपनी मतलब ये भी एक फिक्स होता है कि भाई बस थोड़ा बहुत चेंजेस करने हैं और ये सारे लोग जो है मतलब, अ, पहनते रहते हैं, चलते रहते हैं, कहीं भी 24 घंटे भी इसका जैसे आप मोबाइल यूज़ करते रहते हो उसी तरीके से इसका भी यूज़ होता है। तो आपको कौन सी कंपनी पसंद है जूते बनाने वाले जो आपको लगता है कि भविष्य में आपको काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के दे सकता है, आप बता सकते हो, या फिर अगर आपके पास ऑलरेडी है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री में होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।